कितना का चावल है ये?
जी, 5 का चावल है।
5 का चावल भी मिलता है क्या यहाँ पे?
जी जी जी
वाह। हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज हम आ चुके हैं एक नए जायका की तलाश में। देखिए मेरे पीछे है होटल सपना। आज यहीं पे आपको Chicken का मेकिंग दिखाएंगे, ऑनर से बात करेंगे और टेस्ट करके हम बताएंगे। ज़्यादा यहाँ पे Chicken ही बिकता है और यहाँ पे आपको मटन, चिकन, तवा मछली आपको सब कुछ मिल जाएगा। इनका एड्रेस आप समझ लीजिए, इनका एड्रेस हुआ छोटा रामना चावल मंडी, मोती धागा के अपोजिट में इनका दुकान है, मीना बाजार बेतिया। आइए, तो क्या नाम हुआ आपका?
लाल बाबू शाह, होटल सपना।
लाल बाबू शाह जी। अच्छा, होटल सपना। तो ये चावल बना रहे हैं?
जी जी हो गया है।
अच्छा, हो गया। ये चावल कंप्लीट है।
हाँ,
ये चपनन लगा रहे हैं, ऐसा क्यों?
वहाँ पकड़ना नहीं पड़ेगा, वो रख कर आ जाएंगे हम।
अच्छा, कितना काटे हो? 1 किलो।
जी
ये देखिए 1 किलो प्याज कट चुका है। हांडी इनका खत्म ही हो चुका है, थोड़ा सा बचा हुआ है।
पीछे दो दो बना दो।
अरे ये सारा खाना बाहर ही बनता है।
जी जी
ये अब गैस को जलाया जा रहा है। ये कौन सा तेल है?
जी, ये तेल नहीं है, रिफाइन है।
अच्छा, ये रिफाइन है।
जी, रिफाइन में भी बनता है, तेल में भी बनता है।
अच्छा, रिफाइन में बनाते हैं।
रिफाइन थोड़ा सा पड़ता है लाइट के लिए, रिफाइन बहुत पड़ता है लाइट के लिए, चमकेगा, बनेगा तेल में ही, तेल उतारेगा वो।
अच्छा, ओ अच्छा,
रिफाइन परसों का है, देख लीजिए,
हाँ देखिए।
देख लीजिए।
अच्छा, तेल भी करते हैं ब्रांड यूज। तो ये हो गया करू तेल।
तेल डाल रहे हैं
कितना डाल रहे हो तेल?
200 ग्राम
200 ग्राम।
2 kg chicken में 200 ग्राम तेल और 1.25 किलो प्याज,
जी, 100 ग्राम रिफाइन,
100 ग्राम रिफाइन मिक्स होगा।
ये हो गया तेजपत्ता।
अच्छा, तेल कितना देर गर्म होगा?
बस 2-4 मिनट।
2-4 मिनट, उसके बाद प्याज डाला जाएगा।
लहसुन डाल दिए हैं।
अच्छा, ये अच्छा, इसके अंदर डाल दिए लहसुन।
हाँ, लहसुन, ये गोल मरीच है जी, इसको कूट कर डाला जाएगा।
अच्छा, गोल मरीच। अच्छा, कुटिएगा इसको।
हाँ
रुको,
इसमें जा रहे हैं प्याज डालने,
चलिए इसमें प्याज डाला जा रहा है।
तो है तो चला दिया जाएगा
कितना देर चलाओगे?
लगभग 5 से 7 मिनट।
5 से 7 मिनट।
दाल फुल दे।
को कुच रहे हैं हम, लहसुन है, गोल मरीच है, कुचने के बाद उसमें डाल देंगे
कितना देर इसको कूचोगे?
5 से 7 मिनट।
अब इसके अंदर डलाएगा।
जी देखिए ये जा रहा है डलाने लहसुन और गोल मरीच। अब इसको चलाया जाएगा
अब इसको तुम चलाओगे, कितना देर चलाओगे इसको?
जी, इतना ही 5 से 7 मिनट। उसके बाद तोप देंगे।
5 से 7 मिनट।
उसके बाद जा रहे हैं नमक डालने,
अब क्या डालोगे?
नमक
नमक। कितना डालोगे नमक?
3 चम्मच।
3 चम्मच।
हटिएगा,
1, 2, 3, 3 चम्मच। ये देखिए इधर चावल भी तैयार हो गया, इधर चावल भी बन के तैयार हो गया।
2-2 किलो बनते रहता है।
अब डालोगे रिफाइन।
देखिए जा रहा है रिफाइन डालने, रिफाइन
रिफाइन कितना डालोगे रिफाइन इसमें?
100 ग्राम।
100 ग्राम। रानी तेल करते हैं।
हांडी बनी है जी, मिर्चा डाल रहे हैं, उसी में डलाएगा,
मरचा,
हरा मिर्चा
हरा मिर्चा डलाएगा।
हांडी बनाता रहो, हांडी बन रहा है, chicken handi.
Chicken handi,
ये ऊपर से मरचा हो गया।
मिर्चा हो गया
अच्छा, ये खड़ा खड़ा डालते हो मरचा, काट के नहीं डालते हो?
जी जी जी, काट कर नहीं डालना।
अब कितना देर और होगा मिक्स? कितना देर और होगा?
10 से 15 मिनट। उसके बाद Chicken डाला जाएगा। हांडी का ग्रेवी है
अच्छा, हांडी का ग्रेवी इसी में चला जाएगा, मिक्स हो जाएगा ना।
जी, इसी में चला जाएगा, मिक्स हो जाएगा, स्वाद बढ़ जाएगा।
देखिए ये टमाटर है, टमाटर जा रहे हैं डालने। गरम मसाला जा रहे हैं निकालने।
ये क्या है?
ये दालचीनी हो गया, दालचीनी।
दालचीनी,
ये जावित्री हो गया, जावित्री।
जावित्री,
ये लौंग हो गया, लौंग।
ये लौंग हो गया।
ये कबाब चीनी हो गया, कबाब चीनी।
क्या चीनी हो गया? कबाब चीनी,
ये सहजीरा हो गया, सहजीरा।
सजीरा।
ये बड़ा इलायची हो गया। ये छोटा इलायची हो गया।
ये सारा गरम मसाला इसी में डाला जाता है, इसी में रहता है ना।
जी सब इसी में है।
8 तरह का मसाला डाले।
आठ तरह का।
कितना का चावल है ये?
जी 5 का चावल है।
5 का चावल भी मिलता है क्या यहाँ पे?
जी जी जी
वाह, ये देखिए अभी से ही काफी अच्छी खुशबू आ रही है। अच्छा, इसको कुच रहे हो ना?
जी जी। कुछ रहे प्याज गल जाएगा, प्याज गल जाएगा कुचने से। जी Chicken आ गया।
देखिए Chicken आ गया। इसको धो के नहीं?
जी नहीं, सब वहीं से धो कर आया है, साफ सुथरा सब वहीं से धो धा कर आता है।
अच्छा, Chicken चार, अच्छा
यहाँ पे है तो डला जाता है। ये पथरी हो गया जी।
पहले पत्ती डाले
उसके बाद Chicken का गर्दन हो गया, तेल हो गया, तेल तेल गर्दन।
Chicken का तेल, और तेल।
कलेजी,
ये हो गया कलेजी।
कलेजी
अब ये क्या डाले?
तेल है Chicken का जी।
ये तेल हो गया। अच्छा, एक एक करके डालते हो पीस?
नहीं, जो तेल वाला पीस है पहले डाला जाता है, वो निकला जाता है, उसके बाद Chicken डलाता है।
हाँ।
उसको भूज कर आधा बॉयल कर कर निकाल देंगे, उसके बाद ही वाला डालेंगे।
नहीं।
धोआ के डाला जी।
आप इसको भूनोगे ना,
जी
पीस को बाद में डालोगे तब क्या?
जी जी। इसको हम निकाल देंगे, उसके बाद डालेंगे
ये कितना देर फ्राई होगा छोटू?
लगभग 10 मिनट।
10 मिनट फ्राई होगा ना?
तेल ये हो गया कलेजी, ये कलेजी हो गया, ये गर्दन हो गया, ये हो गया पथरी। चलते
कै साल से तुम चालू करती है मीट बनाना?
10 साल।
मात्र 10 साल के से मीट बनाना चालू करती है? वाह, बहुत बढ़िया। इतना कम उम्र में बनाना चालू करती है, ये क्यों?
शुरू में कोई भी आता है काम करने तो एक बाइक हो रही है ना, कोई भी चीज़ सीख लेता है।
अच्छा,
धीरे धीरे करते करते सब चीज़ सीख गए, उसी में अपना हाथ लगा दिए।
घर में अकेले हो कि सब कोई है?
नहीं, सबको ये चलने जा रहे हैं जी।
क्या ही कर रहे हो?
कलेजी, ये हो गया तेल वाला पीस, गर्दन तेल हो गया, कलेजी हो गया, देखिए गर्दन हो गया, हो गया। और राइस मामला इतना ही ख़त्म हो गया। Chicken डालने तो ये Chicken डला चुका है,
अच्छा,
सबसे बड़े होटल वाले।
अब इसको चलाएंगे।
लगभग 5 मिनट।
अच्छा, 5 मिनट तैयार हो जाएगा।
नहीं, उसके बाद मसाला कूट कर डालेंगे।
नहीं, अभी भून रहे हैं,
क्या बोल रहे हैं चाचा?
अभी भुना रहा है अभी।
अच्छा,
हाँ, तोप तोप के मैंने उसको तोप तोप करके पकाया जा रहा है।
आपका कहाँ दुकान है?
ये वाला चावल के दुकान।
अच्छा, वो चावल वाला। अच्छा, आप ही का दुकान है।
हाँ, ये हमारा पोता है।
हाँ। अच्छा, ये पोता हो गया आपका।
हाँ, पोता है, लिलीपुटियन पोता है, लिलीपुटियन।
अच्छा अच्छा अच्छा, कौन सा पोता है? लिली पुटियन मतलब?
हाँ, मैंने सबसे लवली वाला है, लवली वाला है एकदम।
अरे लवली वाला पोता है।
करेंगे कैसा लग रहा है कैसा नहीं।
देखिए अभी बन रहा है, लेकिन मेरे मुंह में पानी आ रहा है।
आ रहा है सही में।
आपके में तो मुंह में पानी आ रहा है चाचा।
हाँ हाँ, देख नहीं रहा है, सब झलक रहा है।
हाँ, सब झलक रहा है।
बहुत स्वादिष्ट बनाता है एकदम, भून करके एकदम।
हाँ, अब क्या कूट रहा है?
गरम मसाला वही जो निकाले थे।
अच्छा अच्छा, गरम मसाला कूट रहा है।
जी जी।
चलाता है अपने हाथ से।
प्याज एकदम लाल हो गया ना।
बैठाओ बैठाओ बैठाओ।
चाचा दूसरे ड्रेस में थे, आप अभी ड्रेस में थे।
हमारे दुलरुआ साला है ये,
ये देखिए, अभी लुंगी में थे ना, अब कोट पैंट में आप हो गए।
हाँ, बोरा वगैरह बेसी कर रहे थे ना, थोड़ा सा गंदा लगा।
अच्छा।
Well done sir, well done, well done.
दुलरुआ साला यही है। देखिए ये हमारे वकील साहब जो है दुलरुआ साला है।
हाँ,
इसका गाल देखिए
सारा दुनिया एक दूसरा से जुड़ा हुआ है, कोई साला है कोई बहनोई है।
अभी तो आपको देखे थे लुंगी और शर्ट में एकदम।
रोमांटिक आदमी है।
टाइम देखकर 15 मिनट में chicken handi रेडी हो जाएगा। ये देखिए ये जा रहे हैं डालने, जैसे कि हो गया तेल, गर्दन, कलेजी।
अच्छा, तेल वाला पीस ऊपर से डालोगे ताकि गले नहीं।
जी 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 जी। कटा जी। गरम मसाला जा रहे हैं डालने।
अच्छा देखो, अभी जो करोगे मिक्स।
जी, इसको मिक्स करेंगे अब।
टाइम देख के 10 मिनट में Chicken उतर जाएगा। chicken handi रेडी हो गया है,
ये देखिए chicken handi रेडी हो गया।
रेडी हो गया है। अब इसको जा रहे हैं हम उतारने।
ये chicken handi तैयार हो गया।
जी।
अभी हम Chicken खा रहे हैं, बहुत ही अच्छा।
Chicken
जी जी, बहुत अच्छा स्वाद है सर। हम लोग का रोज़ यहाँ पे आना होता है, पर डे हम लोग का यही है। अच्छा स्वाद होता है Chicken का,
घर जैसा स्वाद लगता है, जैसे घर में जैसे बनता है ना वैसे।
वैसा ही आपको मिलेगा यहाँ पे। लगेगा नहीं कि आप बाहर खाना खा रहे हैं, घर का मज़ा मिलेगा यहाँ पे।
घर का मजा मिलेगा।
जी,
एकरो मजा लग
हर चीज़ बेस्ट है, चावल से लेके मटन Chicken हर चीज़ यहाँ पे बढ़िया मिलता है। जी।
मेरा भी डेली का रूटीन है, आते हैं लोग यहाँ पर खाना खाते हैं लोग। जो इतना कम कम दाम में आपको पेट भर कर खाना मिलता है, जैसे कि Chicken हो गया, चावल हो गया, Mutton भी मिल गया।
केवल Chicken ही खाते हैं?
Chicken Mutton भी खाते हैं लोग।
अच्छा,
अच्छा खाना बनाते हैं, टेस्टी रहता है। जैसे कि घर में जैसे खाना खाते हैं वैसे ही यहाँ का टेस्ट आता है। बहुत लाजवाब खाना लगता है, ज़बरदस्त लगता है सब।
क्या नाम हुआ आपका?
लाल बाबू साहब मेरा पुराना है, मैं 1 साल से हूँ।
लाल बाबू शाह। एक साल पहले से है?
हाँ, 1 साल पहले से।
अच्छा, क्या क्या आप दिखाइए आपके पास।
ये chicken handi है।
ये हो कि आपको chicken handi.
जी जी।
अच्छा, कैसे बेचते हैं आप?
Chicken
अच्छा,
1 प्लेट चावल 100 रुपया।
100 रुपया।
जी।
और ये हो क्या Chicken का स्टू?
स्टू हो गया, ये भी 4 पीस मीट, 1 प्लेट चावल 100 रुपया।
अच्छा, ये भी 100 रुपया।
100 रुपया।
और इसमें तेल मसाला तो काफ़ी है।
हाँ, इसमें तेल मसाला काफ़ी है, उसमें कम है।
अच्छा, इसमें ज़्यादा है तेल मसाला, और इसमें आपको हांडी में आपको तेल मसाला कम मिलेगा और Chicken स्टू में तेल मसाला ज़्यादा मिलेगा।
जी, कम मिलेगा, ज़्यादा मिलेगा।
और ये हो गया आपका चावल।
चावल हो गया
चावल कौन सा चावल आप यूज करते हैं?
बासमती 6 नंबर, 6 नंबर।
बासमती 6 नंबर। और क्या क्या आपके पास है?
पुलाव है तो मंगलवार बृहस्पतिवार को पुलाव नहीं मिलता है, पुलाव कल मिलेगा।
अच्छा
शाम को Chicken का ताश मिलेगा। पुलाव 40 रुपये प्लेट है, एक प्लेट 40 रुपया।
अच्छा
ताश 20 रुपये प्लेट, 80 रुपये प्लेट है।
अच्छा। और ये हो गया आपको मछली।
मच्छी रेहू मछली।
ये रेहू मछली है, ये फ्राई है।
जी जी।
ये कैसे खिलाते हैं आप रेहू मछली?
ये भी 100 रुपये प्लेट, 100 रुपया। 4 पीस मछली, 1 प्लेट चावल।
100 रुपया 4 पीस मछली दिखाइए। ये फ्राई हो गया।
जी।
और ग्रेवी कौन हो गया?
ग्रेवी ये हो गया।
अच्छा, ग्रेवी वाला कैसे खिलाते हैं आप?
ये भी ग्रेवी उसमें डाल देते हैं।
अच्छा, ग्रेवी इसमें डाल देते हैं।
हाँ जी, होटल तो बहुत पुराना है,
कितना साल?
लगभग 10 साल।
10 साल पहले।
जी।
तो एक साल पहले आप क्या कहाँ थे, क्या करते थे, आपका बारे में बताइए।
मैं दिल्ली था, जॉब करते थे मयूर विहार फेस 1।
कहाँ पे? अच्छा, तो वहाँ से रिजाइन दे के आप यहाँ पे आ गए।
जी। बच्चा सा ज्ञान हो गया तो अपना खुद का बिजनेस खोल लिया।
तो होटल कौन चलाता था आपका?
लगना चलाता था।
अच्छा, भगीना को आप हैंड ओवर किए थे, फिर आप उससे ले लिए।
जी जी।
अच्छा अच्छा, चलिए ठीक। ये हो गया इनका। देखिएगा मछली होता है, ये मछली कौन सा करते हैं यूज? ये वाला, ये बर्फ वाला है या लोकल है?
रोहू मछली लोकल है जी।
अच्छा, टाइमिंग क्या है आपके होटल का?
सुबह 7 से रात को 9 बजे।
अच्छा, कितना आप Chicken बेच देते हैं
10-12 kg।
और मछली?
मछली 4 kg 5 kg, mutton 5 किलो।
अच्छा, मछली और सातों दिन खुलता है,
जी। महीना का 30 का 30 दिन।
30 का 30।
जी।
ये फ्राई के लिए रखा हुआ है। चलिए, ये देखिए पूरी तरफ लाल हो गया मछली। ये मछली का कलर देखिए एकदम रेड हो गया एकदम पक के।
Chicken चावल खा रहे हैं।
कैसा स्वाद है?
स्वाद तो बहुत अच्छा है। बेतिया में हम जब तक आए हैं तो पहला बार ऐसा होटल भेटाया है Chicken का कि बहुत स्वादिष्ट, हमारे घर जैसा खाना यहाँ पर मिला है खाने को। पटना में हम एक होटल में खाना खाए थे, बहुत स्वादिष्ट मिला था। वहाँ पर Mutton और चावल खाए थे, यहाँ पर Chicken चावल मिला है। दूसरा ऐसा होटल है यहाँ पर हमको बहुत स्वादिष्ट घर जैसा खाना खाने को मिला है। वहाँ पर महंगा मिला था थोड़ा, यहाँ पर थोड़ा चीप रेट में मिला है, सस्ता में।
हम लोग का प्लेट निकल रहा है ये।
ये बासमती 6 नंबर है।
अच्छा अच्छा, Chicken क्या बोले इसको? Chicken, ये हो गया chicken handi.
chicken handi,
आपको chicken stew, ये देखिए
Chicken हाँ स्टू हो गया ये।
हांडी है, मछली है, सब है, रोटी रोटी भी बिकता है।
ये हो गया chicken handi, और ये हो गया स्टू, और ये मछली फ्राई मंगवाए हैं, और ये चावल हो गया, थोड़ा थोड़ा ही मंगवाए हैं। चलिए अभी टेस्ट करते हैं इनका हांडी। इसमें दिखाइए, इसमें दिखाइए ना। ये इनका ग्रेवी देखिए, ग्रेवी काफ़ी थिक है इनका ग्रेवी, और ऊपर से खड़ा मसाला और ये मर्चा उर्चा सब डाले हैं। चलिए पहले टेस्ट करते हैं चावल के साथ। ये थोड़ा सा ग्रेवी लेंगे, ये देखिए ग्रेवी देखिए कितना थिक ग्रेवी है, कितना तेल है। अरे ये देखिए सूखा मर्चा भी ऊपर से डाला गया है और खड़ा मसाला भी ऊपर से डाला गया है। थोड़ा सा ग्रेवी लेते हैं, थोड़ा सा चावल लेते हैं।
हांडी जो है वो आपको काफ़ी स्पाइसी मिलेगा और इसमें काफ़ी तेल मसाला भी मिलेगा। तो चलिए अब चेक करते हैं इनका Chicken. ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट है, एकदम टूट के आराम से अलग हो गया। अब खाते हैं इनका Chicken स्टू। ये देखिए थोड़ा सा chicken handi गर्म है और Chicken स्टू जो है इनका एकदम ठंडा, इसमें दिखाइए। और chicken handi गर्म है, मतलब ये अभी बना हुआ है और सुबह का होगा ये। चलिए खाते हैं इनका हांडी का ये Chicken स्टू का ग्रेवी। ये हो गया ग्रेवी, ये दिखाइए। Chicken स्टू का जो ग्रेवी है ये भी ठीक है, लेकिन थोड़ा ठंडा है और इसमें आपको तेल मसाला और कम मिलेगा और आपको स्पाइसी नहीं मिलेगा। तो मीठा सा फ्लेवर आ रहा है Chicken स्टू से। और अगर स्पाइसी खाना है तो आप इनका chicken handi खा सकते हैं, और स्पाइसी नहीं खाना है तो आप इनका Chicken स्टू खा सकते हैं। चलिए थोड़ा सा इनका खाते हैं इनका Chicken. ये देखिए Chicken, ये Chicken है, ये देखिए ये थोड़ा हार्ड है। इनका जो Chicken जो है Chicken स्टू वो थोड़ा हार्ड है। चलिए ये थोड़ा हार्ड है। ये हो गया Chicken स्टू का ग्रेवी। ये देखिए हरा जीरा का और गोभी मरीच का एकदम अच्छा सा फ्लेवर आ रहा है। अब इनका ट्राई करते हैं इनका मछली। ये मछली देखिए, मछली देखिए इधर दिखाइए, मछली एकदम बढ़िया से फ्राई किया हुआ है और ये ऊपर कितना रेडनेस है। चलिए अब इसको खाते हैं मछली हम। इनका मछली भी एकदम बाहर से एकदम कुरकुरा है और अंदर बिल्कुल सॉफ्ट है, बहुत बढ़िया है मछली इनका, काफ़ी बढ़िया है। Chicken handi बढ़िया लगा, सबसे बढ़िया लगा इनका मछली, लेकिन थोड़ा नमक था। सेकेंड हमको chicken handi का अच्छा लगा, Chicken स्टू जो है वो मुझे अच्छा नहीं लगा। चलिए अब इसको ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगला वीडियो में। Thank you so much. ये थोड़ा सा रहा Chicken, ये देखिए ये थोड़ा Chicken रहा। ये थोड़ा सा चावल रहा।